के मद्देनजर बीएसपी का चुनाव प्रचार अभियान शुरू होने के बाद अब पार्टी प्रमुख मायावती भी कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए मैदान में उतर गई। बीएसपी प्रमुख मायावती ने गुरुवार 11 अप्रैल को बीजेपी और आरएसएस के गढ़ नागपुर में चुनावी रैली को संबोधित किया। ईद के मौके पर मायावती इस आयोजित रैली में बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए उसे कटघरे में खड़ा किया। उन्होंने कांग्रेस की अपनी गलत कार्यशैली की वजह से धीरे धीरे सत्ता से बाहर हो गई बताया। बीएसपी प्रमुख मायावती ने आरोप लगाते हुए कहा कि कांशीराम जी के निधन के समय कांग्रेस सत्ता में थी और उसने एक दिन भी कांशीराम के सम्मान में शोक घोषित नहीं किया था। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने कहा कि गलत कार्यशैली की वजह से कांग्रेस धीरे धीरे देश की सत्ता और फिर अन्य राज्यों की सत्ता से बाहर हो गई और हमें बीएसपी बनानी पड़ी। कांशीराम जी के निधन के समय कांग्रेस सत्ता में थी और उसने एक भी दिन कांशीराम जी के सम्मान में शोक घोषित नहीं किया। कांग्रेस ने बाबा साहेब को उनके जीते जी भारत रत्न का सम्मान नहीं दिया। नागपुर में आयोजित रैली में बीएसपी के अध्यक्ष मायावती ने आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस ने मंडल कमीशन की रिपोर्ट को लागू नहीं किया। बीएसपी के संघर्ष के कारण ही यह लागू हो पाई थी। मंडल कमीशन के लिए बीएसपी को काफी संघर्ष करना पड़ा। वीपी सिंह हमारा समर्थन चाहते थे। हमने वीपी सिंह से कहा कि हमारी केवल दो ही मांगे हैं, मंडल कमीशन को लागू करना और बाबा साहेब को भारत रत्न देना। बीएसपी ने लोकसभा चुनाव में किसी भी पार्टी को समर्थन न देने की घोषणा की। महाराष्ट्र में भी बीएसपी अकेले ही चुनाव लड़ेगी। बताया जा रहा है कि मायावती की पार्टी बीएसपी में सभी 48 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, जिसके लिए मायावती ने इस बार लोकसभा चुनाव का प्रचार का अभियान उत्तर प्रदेश से ना करते हुए महाराष्ट्र से किया, ताकि महाराष्ट्र में भी अपनी पकड़ को मजबूत किया जा सके। दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में आकाश आनंद ने मोर्चा संभाला हुआ है और मायावती के तमाम सीनियर नेताओं ने, लेकिन मायावती ने जिस तरीके से कांग्रेस पर निशाना साधा, इससे एक बात तो साफ है कि मायावती की नाराजगी इस समय कांग्रेस से ज्यादा नजर आ रही है। वैसे तो मायावती ने सभी पार्टियों को कटघरे में खड़ा किया, लेकिन कांग्रेस पर ज्यादा सवाल दागे। जैसा कि आप जानते ही हैं कि बसपा से गठबंधन के लिए कांग्रेस ने काफी कोशिश की थी कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और बसपा साथ आ जाए। कांग्रेस के नेताओं ने तो अब तक कह रखा है कि अगर मायावती की बसपा इंडिया दल का हिस्सा बनना चाहती है तो उनके लिए अब भी द्वार खुले हुए हैं, लेकिन मायावती ने गठबंधन से साफ इनकार कर दिया। ऊपर से ऐसे बयान इस बात को इशारा कर रहे हैं कि कांग्रेस से हाथ मिलाने का सवाल बनता ही नहीं है अब।